Hello everyone, good morning guys, have a nice day. आप सबका दिन बहुत बढ़िया जाए। कैसे हो? I hope सभी हैप्पी, हेल्दी, ब्लेस्ड होंगे। यस, हमेशा हैप्पी रहिए। तो इस रीडिंग में चेक करेंगे आपके पर्सन का मॉर्निंग थॉट्स। आज सुबह आपके पर्सन आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, क्या होगा उनका थॉट्स, feelings, क्या फील करेंगे, और क्या आज के दिन आपको उनकी तरफ से किसी तरह का, अगर आप दोनों नो कांटेक्ट में हो तो क्या वो पर्सन आपसे बातचीत करने की कोशिश करेंगे, आपको कॉल टेक्स्ट मिलेगा या किसी तरह का एक्शन देखने को आपको मिलेगा आज के दिन। चेक करते हैं। तो रीडिंग ऑल साइंस है आप सबके लिए है, ओके। तो चलिए उस पर्सन को अपने मन में रखें, सोचिए उनके बारे में, अपने माइंड में ज़रूर रखिए जिनके भी बारे में आपको जानना है। आपके पार्टनर का मॉर्निंग थॉट्स, जो आपके पर्सन हैं उनकी feelings, थॉट्स क्या होगा आज आपके लिए, या उनकी लाइफ में क्या होने वाला है आज सुबह, उनका सिचुएशन क्या होगा या क्या है, क्या है उनका सिचुएशन आज सुबह, क्या है उनका situation. Three of cups, okay, और emperor, three of swords, ace of swords. मुझे ऐसा लग रहा है गाइस, अगर किसी को हेल्थ इशू हो रहा था इनके फैमिली में या इनको, तो रिकवर किए हैं, ठीक है, जिसको सेलिब्रेट कर रहे हैं। मुझे ऐसा लग रहा है कि इनके लाइफ में किसी का बिल्कुल सेलिब्रेशन तो चल रहा है, न्यू बेबी का <laughs> जन्म हुआ है, ऐसा हो सकता है। यस, बेबी इनके लाइफ में मैं बेबी बॉर्न देख पा रही हूँ। यस, डेफिनेटली कुछ लोग लिए ऐसा हुआ है, किसी तरह का सेलिब्रेशन चल रहा है इनके लाइफ में, ओके, तो उसको सेलिब्रेट कर रहे हैं आपके पार्टनर। मुझे कुछ लोग लिए ऐसा दिखाई दे रहा है कि इनको इनके कैरियर में अचीवमेंट मिली है, ओके, या इनका कैरियर जो है वो स्टेबल हुआ है, उसको सेलिब्रेट कर रहे हैं, जिसको लेकर इस पर्सन ने काफ़ी मेहनत किया था, ठीक है। और कुछ लोग लिए बिल्कुल इनके फैमिली में या इनकी लाइफ में, इनके फैमिली में बेबी बॉर्न हुआ है, ठीक है, बेबी का जन्म हुआ है, तो वो सेलिब्रेट कर रहे हैं, काफ़ी खुशियाँ आई हैं इनके लाइफ में फाइनली, ठीक है। मुझे ना ये पर्सन का दिल टूटा हुआ दिखाई दे रहा है यार। इस सिचुएशन में भी इस पर्सन का ध्यान आप पर है, ये पर्सन आपको देख रहे हैं, आपके आपके बारे में जानने की कोशिश कर रहे हैं, ओके। वैसे दिखा तो किसी को नहीं रहे हैं, अपने feelings, एक्सप्रेशंस, इनके बिहेवियर, इनके actions, रिएक्शन से किसी को पता नहीं चलेगा कि इनका दिल टूटा हुआ है।
पर इस पर्सन का दिल मुझे टूटा हुआ दिखाई दे रहा है। ये पर्सन हर्ट इसलिए है क्योंकि आप इनके साथ नहीं हो, इस खुशियों में शामिल आप नहीं हो। काश आप होते तो कितना अच्छा होता, कितना सही होता। ओके, इनके लाइफ में ना सेलिब्रेशन हो रहा है, इस सेलिब्रेशन में आ, आप शामिल होते तो कितना सही होता ना। तो ये इस पर्सन का थॉट्स है, ठीक है। इस पर्सन के लिए ना आगे बढ़ पाना, सर्वाइव कर पाना आपके बिना काफ़ी मुश्किल हो रहा है। भले ये पर्सन ऐसे दिखाते हैं कि इनको फ़र्क नहीं पड़ता, हार्टलेस हैं, काफ़ी प्रैक्टिकल हैं, लॉजिकल हैं, या डिसीजन इन्होंने ऐसा लिया है, ओके, और अपने उस डिसीजन पर ये पर्सन कायम भी है, बट अंदर ही अंदर यही जाने कि इनका हाल क्या है। ओके, जो दिखाते हैं एक्चुअल में वैसा होता नहीं है। नारियल की तरह मुझे दिखा रहे हैं, बाहर से काफ़ी कड़क। ओके, इनको देखकर लगेगा ही नहीं कि ये इतनी तकलीफ़ में हैं, पर इनके अलावा इनके दिल का हाल कोई नहीं जान रहे हैं, इनको ऐसा लग रहा है। स्पेशली अगर आप इग्नोर कर रहे हो, आप इस पर्सन को अपनी लाइफ में अलाउ नहीं कर रहे हो और ये आने की कोशिश कर रहे हैं। हाँ, कुछ लोग लिए ये पर्सन कर रहे हैं और कुछ लोग लिए इन्होंने खुद ही आपको ब्लॉक किया है, खुद ही आपसे दूरियां बनाई है, ठीक है, क्योंकि औरों को देखा, फैमिली को, या प्रैक्टिकल लॉजिकल होकर कुछ डिसीजन लिया, ठीक है, तो काफ़ी तकलीफ़ में मुझे दिखाई दे रहे हैं, आप पर ध्यान देते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं, एनर्जी मिली है, ठीक है। इनकी लाइफ में ये सब चल रहा है, हो रहा है, पर ये पर्सन आपको ज़रूर देख रहे हैं। अगर इस पर्सन के लाइफ में किसी, जैसे मैंने आपको कहा कि बेबी का जन्म हुआ है, ओके, तो ये पर्सन सोच रहे हैं कि काश ये खुशियाँ आप दोनों के साथ होता तो कितना सही होता, काश ये काश काश नहीं होता तो कितना सही होता। आपके लिए फीलिंग्स चेक करना चाहूँगी, आपके लिए क्या फील कर रहे हैं आपके जो पर्सन हैं, क्या सोच रहे हैं आपके बारे में, क्या सोच रहे हैं आपके बारे में। एक बात मैं आपको बता दूं, अगर आपके लाइफ में रिसेंटली किसी तरह का सेलिब्रेशन हुआ है, फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ एंजॉयमेंट हुआ है, ओके, आपके लाइफ में ऐसा हुआ है तो इस पर्सन को पता है, ये पर्सन आपको देख रहे हैं, ओके, और आपके खुशियों में शामिल ये पर्सन नहीं है। हो सकता है कि किसी तरह का सेलिब्रेशन, पार्टी, गेट टुगेदर हुआ है और ये पर्सन शामिल नहीं थे, तो ये पर्सन सोच रहे हैं, इनका दिल बहुत टूटा हुआ है, ठीक है, कि आपने इनको शामिल नहीं किया, आप इनको भूल चुके हो, आप इनको अपनी लाइफ में अलाउ नहीं करना चाहते, आप इनको भूल चुके हो, ओके। ये पर्सन आपकी खुशियों में शामिल नहीं नहीं किया आपने, तो ये ये मुझे काफ़ी हर्ट दिखाई दे रहे हैं अगर आपके साथ ऐसा हुआ है और इस आपके सेलिब्रेशन में शामिल ये नहीं हुए हैं तो, ठीक है, ये काफ़ी मुझे हर्ट दिखाई दे रहे हैं कि आपने ऐसा किया है।
इनके अलावा आपने सबको इनवाइट किया या सबके साथ आप एंजॉय कर रहे हो, पर ये पर्सन नहीं है, ठीक है। हाँ, मुझे कुछ लोग के लिए एनर्जी मिली है और कुछ लोग के लिए ये पर्सन सबके साथ एंजॉय तो कर रहे हैं, पर इनका मन दिल आपके पास ही है, ओके, आपके तरफ ही है, आपकी ओर ही है। चोरी चोरी आपको देखना, छुप छुप कर, ओके, ऑनलाइन चेक करना, आपको चेक करना, आपको स्टॉक करना, ये चल रहा है, ओके। कई लोगों को लग रहा होगा कि ऐसा हो ही नहीं सकता, पर ऐसा हो रहा है, आप मानो या ना मानो। क्या है इनकी feelings आपके लिए, क्या सोच रहे हैं आपके बारे में? ये कार्ड खुद से आया है, टावर। भूले नहीं है ये पेनफुल सिचुएशन को, ओके। ये जो पेनफुल मोमेंट हुआ है इसको भूले नहीं है आपके पर्सन। अभी भी जब वो दिन इनको याद आती है ये तड़प उठते हैं, ठीक है। इनका जो घाव था वो और ज़्यादा ताज़ा हो जाता है जब ये इस मोमेंट को याद करते हैं। कुछ ना कुछ इनके लाइफ में ऐसा होते रहता है कि वो पल ये पर्सन काफ़ी याद करते हैं जब आप दोनों का ब्रेकअप हुआ, पेनफुल ब्रेकअप हुआ, ओके। ये पर्सन पीछे मुड़कर देखना तो नहीं चाहते पर आपको देखते भी हैं ये, ठीक है। इनकी एनर्जी ऐसा है कि मुझे प्रैक्टिकल लॉजिकल बनना पड़ेगा, मुझे कठोर होना पड़ेगा, तभी लाइफ चल सकती है, तभी लाइफ चलेगी, नहीं तो बहुत मुश्किल हो जाएगा। पर इनका एनर्जी ऐसा ऐसा है कि ये अपने डिसीजन पर ही कायम नहीं रह पा रहे हैं। बार बार पीछे मुड़कर आपको देखना, आप इस पर्सन को अट्रैक्ट कर रहे हो अपनी ओर, ठीक है। एक मैग्नेट का काम कर रहे हो आप, ये पर्सन आपकी ओर खींचे चले आ रहे हैं। ये नहीं कह रही हूँ कि कोई एक्शन ही ले रहे हैं, पर ये पर्सन का ध्यान पूरा आप पर है, ठीक है। आपके लिए फील करें और आपके लिए जो feelings है ये पर्सन छिपा रहे हैं, ठीक है। ये पर्सन छिपा रहे हैं, ये पर्सन खुद ही नहीं मान रहे हैं मैं अभी भी फील करता हूँ या करती हूँ, उसको चाहता हूँ, चाहती हूँ, उसके बिना मेरी लाइफ अधूरी है। ये समझते हैं, ओके, इनको पूरा पूरी बात क्लियर है, ये समझते हैं, पर ये पर्सन मानने को तैयार नहीं है, रेडी नहीं है, नहीं आपको बता रहे, नहीं किसी और को बता रहे हैं, ओके। कि अभी भी ये पर्सन आपको चाहते हैं, आपके बिना खुश नहीं है, हैप्पी नहीं है, रिकवर नहीं हुए हैं आपके ब्रेकअप से, भूले नहीं हैं, हिल नहीं हुए हैं ये पर्सन। आज भी ये पर्सन काफ़ी दर्द में है, पेन में है, पर ये पर्सन सबसे छिपा रहे हैं, आपसे, सबसे, ठीक है। तो ये मुझे इनकी feelings दिखाई दे रही है, नाइन ऑफ कप्स। बिल्कुल ये पर्सन आपको अपने लाइफ में चाहते हैं, ठीक है, पर ये किसी से शेयर नहीं कर रहे हैं, सबसे छिपा रहे हैं।
फादर इशू हो सकता है या फैमिली इशू या थर्ड पार्टी है यहाँ पर, ओके, जिसकी वजह से ये पर्सन आपके साथ आगे तो बढ़ना चाहते हैं, आपके पास आना तो चाहते हैं, इमोशंस इस पर्सन का आपके साथ है, ओके, लव हो आप इस पर्सन का, पर प्रैक्टिकल बन रहे हैं, क्योंकि अगर प्रैक्टिकल नहीं हुए तो बहुत मुश्किल हो जाएगा सबके लिए। ये इस पर्सन का थॉट्स है, स्पेशली उन लोगों के लिए जिनके लाइफ में थर्ड पार्टी है। तो ये है गाइस आपकी रीडिंग। लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट रीडिंग में। Bye, take care, have a good day.